इस वियापार के सबसे काबिल हाथ और एक बार फिर साबित किया इन्होंने क्या कैच लिया है इसको अपना बेसिक गेम खेलना चाहिए और अपनी विकेट नहीं कवानी चाहिए नस्दी की फेल्डर्स पूरी तरक चौकस गुलेल की भाती बॉल फेंकी सीधा क्रीस पर अच्छा ध्रो वन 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 फेल्डर्स ने रोक रोक के रनों को रोक दिया है कीसरे अंपायर से पूछा गया है क्योंकि इतना करीबी निरने उसी वक्त नहीं लिया जा सकता कोई शंका नहीं कि ये कीपर के हाथ में गई है लेकिन हाट स्पोट दिखा रहा है कि गेन बल्ले से चूकी है बैटिंग साइड ने बहुत बाइब तो खूब लगाई लेकिन क्या घर पहुचे बहुत करीबी मामला था लेकिन अंपायर की उंगली उठी रन आउट नए बल्ले बाज आते हुए इनको टीम प्लैन के मताबिक खेल कर पारी को संभालना होगा लंच का समय हुआ एक लंबे सत्र के बाद दोनों टीमों को राहत जड़ दिया इसे एक्स्ट्रा कवर के दिशा में इन्हें तेजी से भागना पड़ेगा सुरक्षित रहने के लिए उन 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 अच्छी बैटिंग जाने दिया बल्ले बाजने ला जवाब कत्वों का इस्तमाल बल्ले बास द्वारा धकेल दिया गेंड को स्क्वेर रीजन की तरफ बड़ाई दुर्भाग ये पूंड कट हो सकता है ये ऐसे शॉट के लिए जाना तो नहीं चाहिए था अल्ट्रा एज को लाए है कनफर्म करने के लिए स्पाइक दिखी और खेल समाक्त अल्ट्रा एज ने शंका दूर की इस खुबसूरत गेंड पर बल्ले बास आउट इसको बेसिक क्रिकिट खेलना चाहिए बस अपना नैचरल गेम खेले ये एक पार्ट टाइमर है प्रबल दावेदार बैट और बॉल दोनों के साथ क्रीस पर जमें बल्ले बास ने अच्छा अनुमान लगाया बल्ले बास बड़े शॉट खेलने के लिए थोड़ा कतराते हुए कोई रन नहीं इस गेंड पर कमान आउट फील्ड पे स्लाइड करते हुए पकड़ी आव विश्वस नहीं है कैच नया बल्ले बास आता हुआ लगता है अपने टीम के उमीदों पर खरा उतरेगा बड़ी हिख्यान से बॉल को देखा और सीधा प्रहार किया फील्डर ने बॉल को बहुत जल्दी देख लिया मैदान में बहुत शांदार प्रयास बहुत अच्छा प्रयास फील्डर द्वारा बढ़िया थ्रो आफसेट पर लगाया एक उम्दा ड्राइव खूबसूरत फॉल्डर थ्रो के साथ बल्ले बास को जगा मिली आफसेट पर फील्डर के बीच बल्ले बास को टिक कर खेलने के लिए मौका ही नहीं देना चाते गेंद बास विकेट के दूसरी तरफ से बॉल करने जा रहे है क्या ही ओवर दे विकेट बॉल करके बल्ले बास को चक्मा दे पाएंगे प्रयास तो पूरा करेंगे ये आउट बोल्ड किया बल्ले बास आउट की खेल लेगी नो गुलेल की भादी बाल फैंकी सीधा क्रीस पर अच्छा थरो गेंद बास तैयार अराउंड दे विकेट गेंद फैंकने के लिए काफी रोचक होगा ये ला जवाब कत्वों का इस्तमाल बल्ले बास द्वारा थकेट फील्डर ने गेंद का बहुत अच्छा नुमान लगाया वन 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 गुटने पर आए और स्वीप कर दिया है बॉलर को बल्ले का किनारा लगा क्या अमपायर ने स्टम्प कैमरा की मांगी है कैच पकड़ा लेकिन कैच था जी हाँ होट स्पोट पर निशान आ रहा है और बेशक ये हुए आउट क्या गेंद बाजी की है बॉलर ने ये गई एक और विकेट अब इसे अंतक रहे कर इस पारी को संभालना होगा डाइव लगाई और करी कमाई बाउंडरी ने गुलेल की भादी बॉल फेंगी सीधा क्रीस पर अच्छा थरो क्या फूर्ती दिखाई है शानदार तरीके से रोका बहुत अच्छी फील्डिंग का नजारा अब ऐसा प्रदर्शन बरकरार रहना चाहिए दोनों बल्ले बाजों ने क्या फूर्ती से दोड़ लगाई लाट ओड बॉलर इस मिरने से पहुत निराश ऐसा लगता है रिव्यू के लिए जाएंगे इसे चील की आँखों से देखना पड़ेगा विकी ने पकड़ तो लिया है लेकिन क्या किनारा लगा बारीक नारा पकड़ी कैच इंफ्रा रेट कंफर्म करेगा जी हाँ हाँ होट स्पोट पे आया ये बलिप और कहानी खताम दुर्भा के पॉंड रहे टाइमिंग में और बल्ले बाज आउट ये आउट दे दिया गया अमपायर द्वारा बॉलिंग साइड की आकरावक शुरुआत चलता इनको अपने टीम के लिए टिक कर गेम के अंत खेलना होगा कि इनको आज कुछ नया करने का प्रयास करना चाहते हैं अब भायर नेचेंज आइड्सका इशारा किया है अगर ने राझली करोंगे अगर कर दूंगा ओगर कर दूंगा अगर कर ने अगर आज ये गृट कर दूंगा आज़ए एग पर नाई शानदार तरीके से ड्राइब गिया कवर्स के क्षेत्र में फील्डर्स का पूरी तरह से वर्चस्व कुछ नहीं मिलने वाला भाई और अंत में अच्छी फील्डिंग बहुत अच्छी थ्रोप हैं कि सीधा स्टम्स के उपर खजब की फुर्ती और तेज थ्रोप ये है उम्दा क्षेत रक्षण उम्दा गेन बाजी कोई रन नहीं दिया बहुत सुन्दर ड्राइब सीधा बाउंडरी की ओर इस जोड़ी के बीच अच्छा ताल मिल लाजवाब रनिंग बहुत सुन्दर गेन स्विंग करती हुए आई वन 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 कवर और मिड़ाफ के बीच से चीलता हुआ शानदा ड्राइब